Realme C11, C12 and C15 Hidden App Feature Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा हिडन ऐप फ्यूचर दोस्तों आपको कहाँ पे मिलेगा, ठीक है। तो आप दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए कोई भी ऐप को हाइड करना चाहते हैं अपने होम स्क्रीन से और दोस्तों किसी को भी वो ऐप जो है शो करवाना नहीं चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको शो करके बताऊंगा यहाँ पे कैसे आपको जो है वो एप्लीकेशन हाइड करना है, ठीक है। अगर आपको भी जानना है तो इस वीडियो को आप अंत तक पूरा जरूर देखेगा ताकि आपको समझने में आसान हो जाए और आपको दोस्तों ये भी जानने को मिलेगा कैसे कैसे जो है हिडन ऐप फ्यूचर काम करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें और अगर आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें जाना है दोस्तों अपने मोबाइल के सेटिंग के अंदर पे। सेटिंग पर जैसे ही जाओगे दोस्तों आपको मिलेगा इस तरह का इंटरफेस। तो आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की तरफ आना है। नीचे में आपको मिलेगा आ, फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन, ठीक है। आपको ज़्यादा नीचे भी नहीं जाना है, बस मिडल में। उसके बाद फेस एंड पासवर्ड उसके ऑप्शन पे आ जाना है। प्राइवेसी एंड पासवर्ड में क्लिक करना है और यहाँ पे अपना जो प्राइवेसी है उसको सेट कर देना है। अगर आप दोस्तों ये पहली बार कर रहे हैं तो आपको पहले तो अपना प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना होगा। सबसे पहले आपको एक पासवर्ड सेलेक्ट करना है, खुद से एक पासवर्ड दीजिए। कॉन्फर्मेशन करने के लिए आपको दोबारा से भरना है। उसके बाद ये इंटरफेस निकल के आ जाएगा। अभी ऐप लॉक में जाइए। ऐप लॉक पे जाने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा इस प्रकार का इंटरफेस। और दोस्तों अगर आप पहली बार ये चीज़ कर रहे हैं तो आपको एक सिक्योरिटी क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, ठीक है। सिक्योरिटी क्वेश्चन अगर आप भूल जाते हैं ऐप लॉक को तो सिक्योरिटी क्वेश्चन की मदद से आप उसको ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने नाम जो है उस सिक्योरिटी क्वेश्चन पे ऐड कर सकते हैं। एंड then दोस्तों आते हैं हमारे टॉपिक पर कि कैसे ऐप को जो है हाइड करें। सबसे पहले अपने ऐप को ओपन करें, इस बटन को इनेबल कीजिए, enable passcode verification, and then आपको हिडन होम स्क्रीन आइकॉन कर दीजिए। एंड उसके बाद वो जो ऐप है आपके होम स्क्रीन से हाइड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों उस ऐप को यूज़ करने के लिए आपको एक्सेस कोड भी मिल जाते हैं, ठीक है। अगर आप क्लिक करते हैं गियर आइकन ऊपर right hand right side top में आपको मिलेगा चेंज एक्सेस नंबर, ठीक है। एक्सेस कोड आपको मिल जाते हैं। एक्सेस कोड जो है आप जाइए अपने मोबाइल के डायलर पे, जहाँ पर आप कॉल वगैरह करते हो उसमें जाके आप एक्सेस कोड को भर दीजिए और उसके बाद दोस्तों आपका एक्सेस कोड जो है वो काम कर जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है एक्सेस कोड यहाँ पर लगा सकते हैं। यूज़ फेस ऐप भी कर सकते हैं, ठीक है। फेस लॉक भी आप सेट कर सकते हैं। एंड then आप, आपका जो ऐप है वो हाइड हो जाएगा। अगर अनहाइड करना है तो दोबारा से वही सेम सेटिंग आपको फॉलो करना है। तो अभी दोस्तों आप जाके देखिए अपने एप्लीकेशंस के फोल्डर में, तो आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है हिडन फ्यूचर को यूज़ कर सकते हो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.